Hi guys, welcome back to my channel. और आप सब कैसे हो? सो, फर्स्ट मैं आपके साथ बात करूंगी कि वीडियो काफ़ी दिन हो गए हैं मैंने अपलोड नहीं करी, बट उसका रीज़न ये है कि काफ़ी wedding function थे तो डे बाय डे मैं काफ़ी बिजी थी। सो, अगर कोई वीडियो थी तो फिर एडिटिंग करने का बिल्कुल भी टाइम नहीं था मेरे पास। सो, अब मैं फ्री हूँ। सो, और आगे फिर कंटिन्यू वैसे ही वीडियो आएंगी जैसे पहले आती हैं। सो, आप देख सकते हो कि आज का ये मेरा जो makeup look है आपको थोड़ा डिफरेंट लगेगा कि ये है HD makeup look. So special familyfunction था तो इसलिए मैंने ये लुक क्रिएट किया है गाइस। और देर ना करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। और स्किन को मैंने अच्छे से कर लिया है प्रेप। और नेक्स्ट जो मैं अभी अप्लाई कर रही हूँ ये है मास्क का एलिमिनेट प्राइमर। सो काफ़ी थिक है तो काफ़ी अच्छे से आपकी स्किन मॉइस्चराइज़र होनी चाहिए और तभी ये अच्छे से अप्लाई होगा आपके फेस पे। सो लगाते ही आप मेरी स्किन का टेक्सचर देख सकते हो। नेक्स्ट जो मैं यूज़ कर रही हूँ ये है रीनी का बॉलीवुड फिल्टर प्राइमर। सो ये न्यूली प्रोडक्ट है तो इसलिए मैंने इसे इस बार ट्राई किया है तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट मुझे मिला है। कि स्किन के आपकी स्किन के पोर्स जो काफ़ी बड़े बड़े से दिखते हैं कि बिल्कुल अच्छे नहीं लगते, बिल्कुल मिनिमाइज हो जाएंगे कि बिल्कुल ब्लर कर देगा ये प्रोडक्ट।
सो हाईली रिकमेंड करूँगी ये प्रोडक्ट आपको एक बार ट्राई ज़रूर करना चाहिए। और इस तरह से मैंने सिर्फ अपनी चिक पर इसे अप्लाई नहीं किया, मैंने ऑल ओवर फेस पे इसे अच्छे से अप्लाई कर दिया है। और किस तरह से मैं लगा रही हूँ वो आप देख सकते हो। और साथ में थोड़ी थोड़ी चिट चैट भी आपसे होनी चाहिए। सो, ये वीडियो बिल्कुल भी मैंने कोई सेटअप वगैरह कुछ भी लगा के मेरा मन नहीं था कि मैं इस तरह से शूट करूं। जिस तरह से मैं ऑफ कैमरा मैं कहीं पर मुझे जाना होता है, function अटेंड करना होता है, जो मेरे familyfunction होती है, तो मैं इस तरह से लुक क्रिएट करती हूँ कि मुझे सामने एक बड़ा सा मिरर चाहिए, बिल्कुल क्लोज अप फेस करके मुझे अपना मेकअप करना है और मुझे मेकअप प्रोडक्ट चाहिए। सिर्फ बस कि मुझे कोई अभी मेरे माइंड में नहीं था कि मैं वीडियो शूट करूँ, बट फिर भी सामने सिर्फ मैंने एक कैमरा लगा के वीडियो शूट कर लिया कि क्लिप मुझे ये नहीं पता था कि कितनी कितनी देर की हो रही है, कि सिर्फ मैं ऑन ऑफ की तरफ ध्यान दे रही थी और सारा फोकस मुझे अपने मेकअप प्रोडक्ट एंड सामने मिरर पे था। और अब मेन है वो है कलर करेक्टिंग। सो आपने इस makeup look को अगर क्रिएट करना है, hd makeup look को, सो मेन आप कलर करेक्टिंग ज़रूर करें कि आपकी स्किन बिल्कुल इवन दिखनी चाहिए, कि कहीं भी आपकी स्किन में प्रॉब्लम है सो आप बिल्कुल आप कलर करेक्ट कर सकते हो। कि जैसे कि मेरे फेस पे इतनी प्रॉब्लम नहीं है, सो अगर कोई लिटिल बिट है तो मैं बिल्कुल अपनी स्किन को कलर करेक्ट कर रही हूँ। कि कहीं भी अगर आपके फेस पे स्पॉट्स वगैरह हैं, कहीं भी पिगमेंटेशन है, सो अगर आप ये यूज़ करोगे तो बिल्कुल आपकी स्किन का जो टेक्सचर होगा इवन सा आएगा बेस होने के बाद। सो इसलिए मैंने लाइट और डार्क ग्रीन शेड लेके इस तरह से मैं अप्लाई कर रही हूँ। और मैं इस वीडियो को कलर करेक्टिंग कैसे करते हैं ये वीडियो मैं आपके साथ अलग से ही शूट करके आपके साथ शेयर करूँगी कि ऑल ओवर फेस पे अगर जो जो कमी होती है ना वो आप कैसे दूर कर सकते हैं कलर करेक्टिंग से। सो जल्दी ही मैं वीडियो लेकर आऊँगी। अरे यार मैं जब भी कह देती हूँ कि मैं जल्दी वीडियो शूट करूँगी, वो वीडियो तो लेट होनी होनी है। सो इसलिए मैं पहले कभी नहीं बोला करूँगी कि वो वीडियो मेरी रह जाती है कि मैं अपलोड ही नहीं कर पाती। अगर शूट होगी तो वो भी एडिटिंग करने में मुझे कोई ना कोई फिर देर हो ही जाएगी। सो इसलिए मैं पहले नहीं बोलूँगी। सो अब कलर करेक्टिंग मैंने कर लिया अच्छे से और इसको मैंने दो तीन मिनट ऐसे ही रखा था कि थोड़ा सेट होने दिया था जो मैंने कलर करेक्टिंग करी है। सो उसके बाद आप देख सकते हो कि ये मैबलिन का कंसीलर है कि जो मेरे अपने बेस से थोड़ा सा डार्क है शेड, कि ये थोड़ा सा ना पीची टोन में है। सो मैं फर्स्ट जो कलर करा था वो सेट हो गया, उसके बाद मैंने ये थोड़ा थोड़ा कैसे लगा रही हूँ आप देख सकते हो कि इस तरह से ही आपने अप्लाई करना है। इस ऑल ओवर फेस पे मैं इसे अप्लाई कर रही हूँ कि जहाँ जहाँ मैंने थोड़ा थोड़ा लगाया था ग्रीन कलर, देन उसके ऊपर ही इस तरह से लगा रही हूँ। और इसे भी वन या टू मिनट तक आप इस तरह से बिल्कुल रखोगे कि बिल्कुल सेट होने दोगे। उसके बाद ये डैम ब्यूटी ब्लेंडर से इसे सेट करोगे आप इस तरह से डैप डैप करके कि बिल्कुल इस तरह से आपने मतलब रगड़ना नहीं है इसको बिल्कुल भी। अगर इस तरह से करोगे तो फिर वही बेस आपका जो आपने कलर करेक्टिंग करी है वो फिर वहीं आपकी स्किन जो प्रॉब्लम है वहाँ से हट जाएगी, तो बिल्कुल भी रिजल्ट नहीं आने वाला। सो इसलिए आपने डैप डैप करके इस तरह से इसे सेट करना है। और इस makeup look को शूट करते हुए मुझे दो से ढाई घंटे आराम से लग गए थे, जो कि आपको सिर्फ पंद्रह या बीस मिनट की वीडियो में सिर्फ दिखेंगे मेन मेन क्लिप्स। कि इतना टाइम लेके ये makeup look मैंने क्रिएट किया है कि टाइम तो मेरे पास था, मैं फ्री थी इस टाइम, सो मुझे टाइम की कोई प्रॉब्लम नहीं थी कि मैंने ईजी से अपने आराम से रेस्ट से मैंने ये makeup look क्रिएट किया है। ये जल्दी में तो ये makeup look होने वाला भी नहीं है आपसे। सो इसलिए अगर पंद्रह बीस मिनट की वीडियो में ही आपको सिर्फ मेन मेन क्लिप्स दिख रही हैं, बट ऑफ कैमरा भी मैंने काफ़ी फिनिशिंग करी है इस makeup look की। कलर करेक्टिंग आफ्टर अब मैं अपना बेस सेट करूंगी और बेस सेट करने के लिए मैं यूज़ करूंगी यार शुगर की ये foundation स्टिक है। माइंड ब्लोइंग रिजल्ट है इसका। और जैसे कि आजकल विंटर है तो बिल्कुल आपकी स्किन पे एकदम स्मूथ सा बेस आएगा इसे यूज़ करने पर। कि ड्राई स्किन वालों के लिए तो ये बेस्ट है, बट ऑयली स्किन है ना अगर आपको, तो थोड़ी सी आपको प्रॉब्लम हो सकती है इस foundation स्टिक से। और मेरे फेस पे जो रिजल्ट आया था ना इस foundation स्टिक से, तो O M G next level का रिजल्ट आया था। इतना फ्लॉलेस बेस बना था ना कि आप आगे आगे देखना। सो, और भी मैं कुछ शेयर करना चाहूँगी आपके साथ कि मेरे ये वीडियो देख के youtube की तो किसी को मेरा मेकअप थोड़ा सा अच्छा लगा है, मैं तो थोड़ा ही बोलूँगी। और गाइस youtube की वीडियो देख के नेवर में मेरे तीन चार फ्रेंड्स हैं कि उनको इतना पसंद आया ना मेरा makeup, makeup look जो भी मैं वीडियो अपलोड करती हूँ। सो उन्होंने इम्प्रेस होकर मेरे से तीन चार मेरे फ्रेंड्स हैं उन्होंने मेरे से ही मेकअप करवाया है। सो इसलिए कहते हैं ना, अगर सामने वाला अगर आपकी तारीफ़ करे ना, सो आप फिर एक कदम आगे बढ़ रहे हो।
और चिट चैट होगी काफ़ी। और अब है टर्न कंसीलर की, और ये कलर बार का कंसीलर है। लिटिल बिट लिटिल पॉइंट्स पर ही मैं लगा रही हूँ, हाईलाइट्स पॉइंट पर, कि ज़्यादा भर भर के आपने बिल्कुल नहीं लगाना। तो जितना आप लगाओगे कोई लुक नहीं आएगा अपने फेस पे, एंड फेस बिल्कुल आपका भरा भरा सा लगेगा और क्रीज लाइन के चांसेस तो हंड्रेड परसेंट है। तो इसलिए लिटिल बिट ही आप यूज़ करो, जो भी प्रोडक्ट आप यूज़ करो लिटिल बिट से स्टार्ट करो। और इससे भी डैम ब्यूटी ब्लेंडर से मैं इस तरह से सेट करूँगी और कितनी ब्राइटनम हो गए मेरे हाईलाइट्स पॉइंट्स आप देख सकते हो, और कितना डिफरेंस लग रहा होगा आपको कि बिल्कुल शो हो रहा है। और familyfunction था तो इसलिए ज़्यादा व्लॉगिंग भी नहीं कर पाई कि लिटिल बिट ही जो जो मेन मेन थे, इसलिए मैंने थोड़ी सी क्लिप्स ले ली हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। सो, जो भी पिक्स वगैरह हमने वहाँ से क्लिक किए हैं सभी मैं बीच में ही ऐड करूँगी गाइस, आप देख लेना। अगर आपको नहीं देखनी तो स्किप करके भी आप वीडियो देख लेना।
और नेक को आप बिल्कुल भी अवॉइड ना करें कि मैंने पहले बिल्कुल अपना फेस सेट किया था, उसके बाद बिल्कुल इवन सी टोन मैंने अपनी नेक और फेस की बनाई थी कि बिल्कुल इवन सी लगे। ये ना हो कि आपकी नेक की टोन कुछ और है तो आपका फेस बिल्कुल ही अलग से लग रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं आपको होना चाहिए मेकअप में। सो, पहले फर्स्ट मैंने अपना फेस ही सेट करा था, उसके बाद जिस जिसके प्रोडक्ट की मुझे नीड थी नेक के अकॉर्डिंग वो फिर मैंने बाद में आप देख सकते हो कि बिल्कुल सेट हो रही है, मेरी नेक भी अपने फेस के साथ बिल्कुल मैच हो रही है। सो, अब आपने कॉम्पैक्ट पाउडर आपके पास जो भी होगा आपने वो लेके इस तरह से आप पफ की हेल्प से, मैं पफ की हेल्प से ही ज़्यादा डैप डैप करके इस तरह से ही लगाती हूँ। तो आप इस तरह से भी कर सकते हो और आपके पास अगर ब्रश है तो ब्रश की हेल्प से भी आप कर सकते हो, मुझे तो दोनों ही बेस्ट लगते हैं। और आपने ये लूज़ पाउडर लेके इस तरह से आपने एक्स्ट्रा से बेक करना है। और आपकी जो आई शेड्स की जो भी ग्लिटर वगैरह कुछ भी हो गया ना फॉल आउट, वो बिल्कुल भी आपके बेस को बिल्कुल भी ख़राब नहीं करेंगे। इस तरह से एक्स्ट्रा ही आपने लगाना है। इस अच्छी तरह से बेकिंग कर रही हूँ मैं कि मेरा बेस बिल्कुल भी ख़राब ना हो और मैसी लुक हो जाता है, फिर बिल्कुल क्लीन करना बिल्कुल ही डिफ़िकल्ट हो जाता है। सो इसलिए आप बेक तो आप इम्पोर्टेंट है मेकअप लुक में। और ये आई शेडो पैलेट मैंने न्यू ही बाय की है और ये है यू कैन बी की, शायद फोर्टीन या फिफ्टीन हंड्रेड इसका प्राइस है। ऑल शेड्स आपको मिलेंगे सिंगल पैलेट से और काफ़ी बड़ी पैलेट है, आप देख सकते हो कि आपको ब्लश, कंटोरिंग, हाईलाइट्स वगैरह ऑल इन वन पैलेट है, मगर आपको ऑल शेड्स मिलेंगे, लाइट, डार्क, नियॉन सभी शेड इस पैलेट में है। सो ये भी पैलेट मैं आपको रेकमेंड करूँगी कि आपके पास अगर आप बिगनर हो तो एक ही पैलेट आप ले लो कि सभी शेड आपको ईजिली से मिल जाएंगे, लाइट टू डार्क, मैट भी एंड ग्लिटरी सभी शेड आपको इस सिंगल पैलेट में से मिलेंगे। तो काफ़ी पसंद आई है मुझे ये पैलेट। और इतने पिगमेंट इस कलर है ना कि आपको डस्ट आउट करके फिर ही अप्लाई करना पड़ेगा, एंड नहीं तो आपकी बिल्कुल भी मैसी लुक आ सकता है। तो इसलिए आप देख सकते हो कि मैं लिटिल बिट ले रही हूँ, वो भी डस्ट करके मैं अप्लाई कर रही हूँ। और इतने दिन से मैं ये सोच रही थी कि मुझे ऐसी पैलेट मिले ना कि जो ऑल शेड्स मुझे सिंगल पैलेट में मिले। सो जैसे मुझे ये दिखी तो मैंने फटाफट से ग्रैब कर ली और मुझे कलर वलर सब मुझे ब्यूटीफुल लगे हैं इस पैलेट में। सो, अब मैं ये मेरी ड्रेस है वो मोव ऑनियन सा शेड है, ब्राइट सा, आप देख सकते हो कि ये मैंने ब्लाउज वेयर किया हुआ है। सो, इसी के अकॉर्डिंग मैं स्टार्ट करूँगी अपना eye makeup कि इसमें जो दुपट्टा है, जो डिज़ाइनिंग है वो सिल्वर मल्टी से उसमें शेड्स हैं, वो आप फिर स्टेप बाय स्टेप देखोगे कि मैंने कौन कौन से शेड्स अप्लाई करे हैं।
सो स्टार्टिंग मैंने बेस एक कलर लेके उसे सबसे पहले मैंने ऑल आईलिड पे अप्लाई किया है। Then उसके बाद मैंने एक पिंकिश सा शेड लिया है। Then उसको मैंने क्रीज लाइन के ऊपर ही बिल्डअप किया है। Then उसके बाद फिर मैंने थोड़ा सा डार्क लिया है, मोव लाइट डार्क कलर है, मोव लाइट सा शेड है मतलब, वो लेके इस तरह से मैंने क्रीज लाइन के ऊपर बिल्डअप कर रही हूँ। Then फिर दोनों शेड्स लेके मैंने इस तरह से मिक्स एंड मैच कर दिए, आपस में मिक्सअप कर दिए। सो इस तरह से फिर अब मैंने थोड़ा सा डार्क शेड लिया है, मोव। मोव के भी तीन चार शेड हैं, जैसे लाइट टू डार्क। सो इसलिए आप स्टार्टिंग डार्क से ना करें, लाइट से करें, लाइट टू डार्क आप करते जाएं। सो इसलिए से आपकी क्रीज लाइन एकदम ब्यूटीफुल सी लुक आएगी। सो then इसके बाद फिर मैं थोड़ा सा ब्लैकिश मॉव शेड लूँगी, जो कि मेरी ड्रेस से थोड़ा सा ब्राइट है कलर, उसको फिर मैं इस तरह से अप्लाई करूँगी क्रीज लाइन की आउट ऑफ आई के आउटर कॉर्नर से। और इस तरह से कितना फ्लॉलेस सा लुक आ रहा है, किस तरह से आपके बिल्कुल मेरी ड्रेस के साथ इतना ब्यूटीफुल सा लुक आया था ना आई का। और इस तरह से क्रीज लाइन मेरी इस तरह से सेट हो गई है, आप देख सकते हो। और अब ये थोड़ा सा ब्लैकिश मोव है, then वो लाइट, और पहले मैं थोड़ा सा ब्लैकिश ही मोव कलर लूँगी जो कि मेरी ड्रेस से थोड़ा सा ब्राइट है, थोड़ा सा ब्लैकिश टोन में है मतलब। उसे मैं आई के कॉर्नर से स्टार्ट करूँगी, आउटर कॉर्नर पर इस तरह से डैप डैप करके। पहले मैं थोड़ा सा आई के कॉर्नर पे इस तरह से फिर सिर्फ डैप डैप करूँगी मैं। अब मैं थोड़ा सा डार्क ले रही हूँ कलर, then उसके ऊपर ही मैंने इस तरह से डैप डैप करना है। ये बिल्कुल फैलाना नहीं है कि बिल्कुल कॉर्नर आई का जो आउटर कॉर्नर है थोड़ा सा ब्राइटनअप लगे। Then lash line पे भी मैं इसी ब्रश की हेल्प से समझ कर रही हूँ इसी शेड को ही। और लैश लाइन पे भी मैं वही शेड अप्लाई कर रही हूँ जो कि मैंने क्रीज लाइन बिल्डअप की थी लाइट टू डार्क। और इस तरह से अब थोड़ा सा ब्लैक टोन लेके भी मैं आउटर कॉर्नर पे मैं इस तरह से डैप डैप करूँगी कि थोड़ा ना ब्राइटनअप लगे, इवन सी टोन ना लगे। और जितने भी आप आई शेड के कलर को आप स्मच करोगे ना उतनी फ्लोज लुक आती है eye makeup की। सो इस तरह से क्रीज लाइन तो मेरी परफेक्ट है। एंड नेक्स्ट लेवल पे जो शेड मैं अप्लाई करने वाली हूँ वो एक ब्यूटीफुल सा पिंक कलर है, जो कि मैं लैश लाइन के अप लगा रही हूँ कि थोड़ा सा ना इन्हेंस होके कलर लगे। आप देख सकते पिंक टोन, ये वाला पिंक और मोव का तो वैसे भी कंट्रास्ट कितनी ब्यूटीफुल सी आती है। सो इसलिए ये उससे थोड़ा सा ये ब्राइट कलर है और इसे मैं इनर कॉर्नर पे मैं अप्लाई करूँगी और लगाते ही एकदम से चेंज हो गया मेरा eye makeup.
पहले मैंने ब्रश की हेल्प से करा, बट फिर मैंने लिटिल फिंगर की हेल्प से भी लगाया, तो उससे काफ़ी ब्यूटीफुल से लुक आ रहा था फिंगर से ज़्यादा। तो इनर कॉर्नर पे मैंने इस तरह से इनर कॉर्नर से स्टार्ट करना और आई की लिड तक आपने लगाना, फुल आई पर नहीं मतलब आप लगाओगे। तो ब्रश की हेल्प से मैं कॉर्नर तक तो फिंगर बिल्कुल भी नहीं अप्लाई होगा कलर, सो आपने ब्रश की हेल्प से ही इस तरह से कॉर्नर पे भी ये कलर को लेके आना है। ये पिंकिश टोन है, ब्राइट पिंक है ये। और अब मैं फिर से वही ब्राइट कलर लेके और लाइट पिंक और थोड़ा सा ब्राइट कलर को बीच में जो लाइन आती है लीड लाइन पे वो बिल्कुल अलग अलग लगे, तो इसलिए मैं बिल्कुल दोनों शेड को आपस में स्मच कर रही हूँ कि इवन सी टोन आएगी, कि बिल्कुल अलग अलग का कलर ना लगे कि हाँ जी ये अलग दिख रहा है और वो अलग। तो दोनों कलर को लेके मैंने मिक्स कर दिए। और हाँ जी, आज की इस makeup look के साथ साथ मेरा हेयर स्टाइल आपको कैसा लगा है, अगर आपने इसकी वीडियो देखनी है तो मुझे कमेंट डाउन करना, तो फिर मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड कर दूंगी। अब मैं फिर से वही थोड़ा सा डार्क लेके कलर कि फिर से थोड़ी सी फिनिशिंग कर रही हूँ। और देख सकते हो कि टू शेड मैं मिक्स एंड मैच करके फिर से अप्लाई कर रही हूँ, लाइट मॉव एंड डार्क। आप देख सकते हो ये दोनों शेड मैं लेके इस तरह से डैप डैप करके लगाऊंगी कि एक ही बारी में आप बोलोगे कि इस तरह से शेड आ जाए, बिल्कुल भी नहीं आने वाला। तो इस तरह से आपने तीन चार बार इस तरह से स्मच करोगे फिर आपका फ्लॉलेस लुक आएगा। और वही मैं इस तरह से भी लैश लाइन पर भी मैं फिर से फिनिशिंग कर रही हूँ वही डार्क टोन लेके कि दो या तीन जो भी मैंने शेड अप्लाई करे हैं वही सेम टू सेम मैंने लैश लाइन पे भी अप्लाई कर लिए हैं। आपको अभी थोड़ा सा फ्लैट लग रहा होगा, बिल्कुल मैसी सा लुक लग रहा होगा, बट स्टेप बाय स्टेप आप देखते जाओ आपको डिफरेंस दिखता जाएगा। <laughs> और देखो जल्दबाजी में मैंने क्या करा कि मुझे लगा कि मेरा आई फेस बिल्कुल फ्लैट फ्लैट सा क्यों लग रहा है, और मैंने नोट किया कि ओ एम जी कि मैंने अपनी आईब्रो ही नहीं फिल की, तो इसलिए मेरा I look भी थोड़ा सा इन्हेंस बिल्कुल भी नहीं लग रहा था। सो जैसे ही मैंने आईब्रो अपनी फिल करी और फिर मुझे लगा कि हाँ जी अब कंप्लीट है मेरा eye makeup. लिटिल बिट अभी कंप्लीट नहीं हुआ। सो जल्दबाजी में मैंने eye makeup जल्दी से स्टार्ट कर दिया और अपनी आईब्रो फिल करी ही नहीं। सो अब मैं अपनी आईब्रो ही फटाफट से फिल कर रही हूँ और फिर जो अभी कंप्लीट नहीं है eye makeup फिर उसके बाद फिर मैं कंप्लीट करूँगी।
सो, इस बार मुझे अपनी आईब्रो भी बड़ी अच्छी लग रही थी कि बिल्कुल फ्रेश फ्रेश ही अभी ग्रूमिंग करवा के आई थी ना तो इतने अच्छे से आप देखते हो कितना प्यारा सा लुक आया है। हाँ जी आईब्रो तो मेरी है डन। और अब जो eye makeup है उसे भी कंप्लीट करेंगे। और जब वो फ्लैट लग रहा है इसे थोड़ा सा हम ब्राइटन अप करेंगे अपने eye makeup को और ये ग्लिटर से होगा। और मेरे जो ड्रेस में जो डिज़ाइनिंग थी वो जो कलर थे ना वो मल्टी सी टोन आ रही थी उसमें। और उसी के अकॉर्डिंग मैंने ये ग्लिटर लिए हैं और इसमें थोड़े से ना चंकी पार्टिकल जो बड़े बड़े से हैं, ये नहीं लिटिल बिट से बड़े बड़े से है जो आजकल ट्रेंडिंग में है काफ़ी। सो वन आइज़ तो मैंने सेट कर ली थी ऑफ़ कैमरा ऑफ़ कैमरा तभी कि मैं ऑन करना ही भूल गई थी कैमरा। सो फिर नेक्स्ट जो वो मैं आपके सामने आप इसे फिल करूँगी। इस तरह से ग्लिटर लेके आपने, और काफ़ी अच्छे हैं ये, बिल्कुल मेरी ड्रेस के साथ मैच हो रहे थे कि बिल्कुल एकदम से ना एकदम शाइनी शाइनिंग से है, तो नाइट पार्टी पे ये काफ़ी अच्छे लगते हैं। सो, इसलिए बिल्कुल एक सी टोन थी मेरी ड्रेस की, बट जो डिज़ाइनिंग थी वो ब्राइटन कलर थे। सो बिल्कुल जो ग्लिटर थे ना बिल्कुल मेरी ड्रेस के साथ बिल्कुल मैच हो रहे थे। सो मैंने इस तरह से फिल कर लिए हैं इनर कॉर्नर से लेके आईलिड तक। फुल आईलिड पे मैंने बिल्कुल भी नहीं लगाए। और इस तरह से आजकल ट्रेंडिंग में है काफ़ी। और अब टर्न है लाइनर की। आपके पास अगर पेन आईलाइनर है या फिर लिक्विड, बट मैं लिक्विड ही यूज़ करूँगी कि अगर आपने ग्लिटर लगा लिया तो पेन आईलाइनर तो आप बिल्कुल ही सोच ही नहीं सकते कि अप्लाई होगा आईलाइनर आपका ईजिली से, कि काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाता है, तो इसलिए मैं लिक्विड ही लगा रही हूँ। और अब टर्न है आई लैशेज़ की, और लैशेज़ जो है वन साइड तो मैंने ऑफ कैमरा लगा ली थी, बट जो सेकंड है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि किस तरह से मैं सेट करती हूँ। और अब लैशेज़ तो मेरी है डन, और अब फिनिशिंग करेंगे जो मैंने बेक किया था, एक्स्ट्रा बेकिंग की जो की हुई है। आप देख सकते हो कि अब मैं इस तरह से फ़ैन ब्रश लेके उसे अच्छे से फिनिशिंग करूँगी। और इस तरह से अगर आप बेक करोगे तो बिल्कुल भी आपका मैसी लुक बिल्कुल भी नहीं होने वाला। और ये है न्यूली लॉन्च्ड शुगर की पैलेट, ऑल इन वन ये पैलेट है जिसमें आपको कंटोरिंग, ब्लश एंड हाइलाइटर मिल जाएगा। और इसी पैलेट में से मैं अपनी कंटोरिंग एंड जो ब्लश वगैरह इसी पैलेट से लूँगी, बट जो हाईलाइट है वो मैं डिफरेंट ही पैलेट है उसमें से फिर मैं अप्लाई करूँगी। और बिगनर्स के लिए भी ये पैलेट परफेक्ट है कि आप सिंगल ही पैलेट बाय कर लो एंड अलग अलग आपको बाय करने की नीड भी नहीं है।
कि ब्लश का भी कलर एकदम परफेक्ट है और हाईलाइट भी काफ़ी मतलब बिल्कुल स्मूथ से पार्टिकल है कि बिल्कुल एकदम से अलग अलग बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि हाँ जी ये शाइनी शाइनी सा लग रहा है आपका फेस, बिल्कुल स्मूथ सा हाईलाइट है।
और किस तरह से देख सकते हो आप कि कभी दूर कभी पास जाके मैं इस तरह से मिरर में देख रही हूँ। ये क्लिप मैंने डिलीट नहीं करी यार, ये नेचुरल जो मैं जिस तरह से करती हूँ ना मेकअप, मैंने मुझे कहीं जाना होता कि मुझे ये चांस तो है नहीं था कि मैं वीडियो शूट कर रही हूँ। ये जिस तरह से क्लिप लिया बस मैंने सभी उठाकर बस शेयर कर दिया आपके साथ। और इसमें जो ब्लश का शेड है काफ़ी पिगमेंट है ये। फर्स्ट तो मैं बोलूँगी काफ़ी पिगमेंट है कि एक बार तो आप विदाउट डस्ट अगर आपने फेस अप्लाई कर लिया ना तो बिल्कुल मैसी लुक हो जाएगा आपका। तो इसलिए डस्ट आउट तो आपको करना ही करना है। और कितनी पिगमेंट है कि अभी मैं डस्ट आउट से कर रही हूँ। और ये ब्लश का कलर ना ऑरेंज रस्टी मरून ऐसी टोन है ये, तो इसलिए मैंने फटाफट से ये ग्रैब कर ली कि वो कलर मुझे काफ़ी अच्छे लगे हैं इस पैलेट में। और एक ब्लश लगाते ही आपका फेस का टेक्सचर देख सकती हो। हाँ जी, मेकअप तो है कंप्लीट, बस इसको अच्छे से अब लॉक किया जाए कि पार्टी function पे जितना मर्जी डांसी वांसी की जाए, खूब खाना वाना खाया जाए और मेरा मेकअप टच से मस्त ना हो। और ऐसे अच्छे से वाला स्प्रे लेके मैंने कर दिया अपने मेकअप को लॉक। और ये भी एक ज़बरदस्त सा हैक है कि आप अपने फेस को सेट करके देन उसके बाद आप इस तरह से हाईलाइट लगाओगे तो काफ़ी टाइम तक ये स्टेबल रहेगा। और अब मैं करूँगी अपने फेस को अच्छे से हाईलाइट। तो इस तरह से आपने नोज़ पे, नोज़ बोन पे एंड चिक्स पे, फोरहेड पे, ऑल फीचर पे आपने अच्छे से वाला हाईलाइट करना है कि पार्टी function पे अगर हाईलाइट नहीं है तो क्या यार फेस का कुछ लुक ही नहीं है। सो इसलिए अच्छे वाला मैं हाईलाइट कर रही हूँ गोल्डन और सिल्वर टोन को लेके। सो आज आपको ये मेरा hair style and makeup and jewellery dresses all जो लुक है ना मेरा, आपको कैसा लगा होगा तो कमेंट डाउन में जल्दी से बताना मुझे। और जो न्यू है प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले चैनल को और बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर बेल बटन को अगर प्रेस कर लोगे तो जल्दी से अच्छी वाली नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगी, तो ईजिली से आप देख सकते हो। सो अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक भी कर ले, सबके साथ शेयर करें फैमिली अपने फ्रेंड्स के साथ। चलो जी, हाईलाइट्स भी अब डन है। सो अब टर्न है लिप्स की। सो इसे भी काफ़ी अच्छे से मॉइस्चराइज़ करूँगी। तो विंटर का सीज़न है तो फिर मॉइस्चराइज़ के बिना तो लिपस्टिक की कोई ग्रेस नहीं आने वाली, बिल्कुल क्रैकी हो जाएगी आपकी अगर आप ये यूज़ नहीं करोगे। और ये है पर्पल की लिप बाम। सो विंटर में मैं इसे ज़रूर ही यूज़ करती हूँ। लिपस्टिक से पहले आपको डेफिनेटली इसे यूज़ करना चाहिए कि लिक्विड फिर आपकी लिपस्टिक कितनी भी ड्राई होगी ना, बिल्कुल भी आपकी क्रैक नहीं आने वाली आपके लिप्स पर।
सो, जो मेरी ड्रेस थी ना और पिंक और पर्पल की जो आप मिक्स मैच आप देख सकते हो कितना ज़बरदस्त होता है। सो, मैं भी इसके अकॉर्डिंग चली हूँ कि जो मेरा मेकअप है वो तो बिल्कुल एकदम से परफेक्ट है मेरी ड्रेस के साथ बट जो लिपस्टिक है ओ हो हो आप देख सकते हो कि कितना प्यारा ब्यूटीफुल सा कलर है लिपस्टिक का।
कैसा लगा होगा आपको आज का makeup look? So eye look काफ़ी मेरा बोल्ड था तो लिपस्टिक मैंने थोड़ी सी लाइट रखी है।
और विदाउट जो मैंने शेप करी थी उसके साथ भी आप लुक देख सकते हो कि बिल्कुल और एक शेप देने के बाद कितना ब्यूटीफुल सा लुक लग रहा है ना लिप्स का।
सो, काफ़ी सूट हो रही है इस लुक के साथ। सो डार्क शेड डार्क मेरी ड्रेस है और इसके साथ ये लिपस्टिक मुझे काफ़ी अच्छी लगी।
और मैं भी इसी कंट्रास्ट के चली हूँ कि पिंक और मोव की मैंने कंट्रास्ट रखी है लिप्स पर कि पिंक मेरी लिपस्टिक है देन जो मैंने शेप करी है वो है मोव कलर का लिप लाइनर और ये है मेरा परफेक्ट लुक।
चलो जी मैं तो रेडी हूँ function के लिए। सो आप देख सकते हो makeup hair style jewellery dresses everything is okay.
I hope आज का ये परफेक्ट hd makeup look आपको अच्छा लगे।
प्यार का किसी के इंतजार का दिल ना चुरा ले कहीं मेरा मौसम बहार का ये समा है ये प्यार का किसी के इंतजार का दिल ना चुरा ले कहीं मेरा।